वैसे एक बात है ट्रेवलिंग और व्लोगिंग रहना वह इसली नहीं है आज से तक्रीपन कोई 500 साल पुराने यह दरक्त है यहां पर यह मशूर है के जो बंदा समर पेलेस पर आया है वह इस खश्टी के साथ यहां पर आके तफ्वीर ना खिंच वा है बतलब वह बंदा समर पेलेस में नहीं आया बेजिंग की एक नई वीडियो में आप सब लोगों खुशामदीद बलीकार विलकम मैं हूँ अश्वाक वाजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तो किसे हैं दोस्तों आप वही देख रहे होंगे तो आज मुझे बेजिंग में दोस्तों को अगरा आप स्टेटी के लिए आ रहे हैं अगरा विजिट के लिए आ रहे हो तो काफी चीज़ें जो है आप मेरी वीडियो से सीख सकते हो आपको काफी जो है वह गाइडर्स मिल जाएगी मेरी विजिए को देखके अभी हमने पैमन खौंग मेट्रो स्टेशन लाइन फोर पर एक्जिट किया है इसका जो एक्जिट था वो डी वेस्ट गेट था आज वैसे कम लोग है बनस बजो तीन दिन प्रिछले हमने गुजा रहे हैं यहां पर उसे कम लोग है आज मौसम भी जो है वह बरा दबदोस हो गया है बरसात का मौसम हो गया है आज तो यहां से तकरीवन कोई 500 से 600 मीटर यह दूर है जगा मेट्रो स्टेशन से हम बाय वॉक जा रहे हैं तो यह है में गेट समर पेलेस का इखईवान तो यह है में टिकेट बाय करने का जो सिस्टर में होई है कि आप ऑनलाइन भी कर सकते हो और उसके साद आप कांटर पर भी ले अब यहां पर कि यहां पर बाद श्क्रें के आप देख रहे हैं यहां फॉप्षिन देख रहे आए यह को हृषिक runौ करना फिरसको को थे के बाद प्रिये कुछ इनके जो है वो रूल पगर है ऊपर ने आप पासपट प्र या पर आएंगे अच्छिक है पासपट पर फे यहां पे यहां पर दो होती है एक होता है कम्बैंट टीकेत और दूसरा होता है एडविश्ण हैं करेंगे यहां पर लिखा हुआ है कि यह जो अवेलेबल टिकेट है माइनर के लिए जिनकी उम्मर शाथ यह 18 साल है लेकिन हम चुंके थोड़े वरे लग रहे हैं आठारा सल के तो नहीं लग रहे तो हमने कांटष से पता क्या है हम आपको स्केर जक् legislature करेंगे तो अभी हम यहां से बाय करेंगे आपको दखाएंगे अंदर जाकर के यह हमेशते हैं करते हैं तो यह देख रहे हैं हमने अभी टिकेट बाय कर लिए ठीक है अब हम अभी जो है वो अंदर की तरफ जा रहे हैं मतलब यहां पर जो होशारी करनी परती है थोड़ी-थोडी कभी-कभी साहिए पूंकि हम जो टिकेट बाय कर रहे थे तो हमने फुल टिकेट बाय कर ली थी और स्टुरंट के नहीं कर रहे थे हमने बोला कि शायद चोड़े नचोले उमर जो है वह साथ से 18 साल में में तो हमने सचा कल वहां पर जाएंगे काउंटर पर उनसे पूछेंगे अगर वह उस्ट दो वादों के जुगार चलते हैं, जो आप खर सकते हो सही है तो यह है इसका इन्ट्रुटू यह थूर गाईड ना जूर रहा अधा थैओ यहाँ पर नीचे जाने की अलक टिकेट है यहाँ पर टिकेट काउंटर है फुल टिकेट जो है वह दस वन की है और डिसकाउंट प्राइस पांचन वान है वादब उस्ट्रों को 5 वन मिल सकती है तो हम तो स्कूर नहीं जा रहे लीचे यहाँ पर यह एच्छोटी से एक लेक बनी हुई है और यहां पर कश्टियां वगरा भी है इस स्ट्रीट को बोलते हैं सूजो इसके लावा मैं आपको बता देज्ञूं कि यहां पे जो फ्लेस होती है चाइना में खासकर यहां में बेजिंग में वैसे काफी जगहों पर मैं गया हूं उस तरह की सवलत होती है यहा ऊच्टीसी मतलब ड्वाइस होती है जो आप एरफोन की सरी कानों में लगाते हो फिर वह आपको जिस जगह पर जाते हो जिस पोईंट पर जाते हो इसके बारे में आपको इनफिर में बताता है वह मल्टीपल लेना चाहते हो तो उसकी अलग चारज दो तो आप ले सकते हो और यहां पर आप पीछे की तरफ देख रहे हैं यह न्यू कंस्रुक्षन अभी हो रही है ठीक है 2019 से लेके 2021 तक जो है न्यू कंस्रुक्षन किये यह देख रहे हैं यह बलकुली न्यू है अभी इन्होंने यह बंद किया वा है पॉर्शन अब इसका अर्खिटेक्ट्चर देख रहे है कितना पुराना लग रहे है बेजिंग का व्यू भी आरा है बेजिंग सिटी का व्यू एक scooty है यहां पर हमने इनकी गलती पकड़िये यह नूर्त Flles ओता है यह पर पर नोने मस्कत दिया यहां पी लगाया होगा है तो इसक्सम कि यहां पर छोटी-đचाथी मिस्टेक्स होती है इसतरह के सब आप दखाएंगे यह फैर सब्तouse यहां पर इस तरह की शोप्स होती है जहां से गिफट शिफ्ट बंदा ले सकता है जो लोग यहां पर टूर्स वगए आते हैं तो यहां से गिफ बगार लेके फिर अपने गरों को लेखी जाते हैं अब देख रहें हैं और जो इस जो पीसे जो बने होते न शोपीस वगएरा वह उस जगा के रिलेटेट बने होते हैं अब उस दिन आप माउददोंग वाले वाल पे गये थे तो वहां पर माउददोंग के जो है वो कुछ शोपीज पगरा थे कुछ वो तो हर जगा पर जो है न वह उस जगा को रिप्रेसेंट करते हैं अब अधरन की प्राइस की बात कीज़ा तो बहरे महिंगे होते हैं यह यह 500-200 यूवान 300 यूवान से उपर होते हैं अब यह आप देख रहें हो ठीक है यह शोपीज यह 198 यूएंग का है यह 120 यूवान का है कि अब यह था यह थाइड और यह थाइड दाओ जो है जो तो यह यह थार्टी नाइन पाइंट नाइन का है ना के संबर पेलप बना हुआ है उब देख रहें यहां भी में ज्यक्lor पहुँंच गए यहां का जो मेंट यू पहल consent का सामने देखर6 वह पहले और यह लेक बनी हुए है तो यह जो क्या है यहां यहां से य्वा पर करतीयां यह इस आप यहां पर एक कश्टी बनी हुई है बोट बनी हुई है अब देख रहे हैं यह मार्बल से बनी हुई है यह कोई लख़ी कि नहीं है यह चल नहीं सक्ति फ्रेंश यहां पर जो बनसा की नहीं है कि इस μुझे about this मैं साथ घुम के ठीक है तो वह वीडियो में फ्राक शर्माता है आने के लिए आप आजियोश की सुन सकते हो जी वाई कि तो क्या पूब आप किसा लगा हिंए नेक्स इसाथ घुमकर जो अप yarnéls काफी जिगए को P तो इसलिए अभी जो यह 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 जो समर पहले से यह रेट वाल था जो भी जगहे हैं वो तो में पहले घूम कर आया था ठीक है ना लेकिन जो अभी आपसद में गया हूँ आपसद में टाइम इंजॉय किया है और उपर से आपने तीन-चार दिन मुझे रात को सोने नहीं दि तीन-चार दिन से हम आपको डिस्टप करते जा रहे हैं आपको सोने नहीं दे रहे हैं वैसे एक बात है ट्रेवलिंग और व्लोगिंग यह नहीं है उसके लिए मतलब के टाइम चाहिए होता है पैसे चाहिए होते हैं और आपकी जो नीदे और जाती है कि आप घुम घुम क श्रकी हमें बवा गुमने वाला बनता है कि शाय चाहता है वह उसको दो तीन-चो सकता है काफी सा जगहां कि आप आप अप काफी नोग हों यहाँ पर भूप बच आपthe के बचे भी है जो आपने देखे होंगे पर में यह स्कूल के बच आते हैं पकीनिंग के लिए लेके आते है और बेजिंग से नहीं आते काफी दूसरी जगां से आते हैं दूसरे सिटी से आते हैं लास्टाम हमें कुछ बचे मुले थे जो चौंग्चिंग सिटी से आये थे और यह तरफ जील आप देख रहे हैं यह जील जो है वह नेचरल ही जील है कुछ हिस्ट्री लिखी थी कि बाच्छा यहां से इस जगह से जो है वह कश्टी के दरेच जाता था कहीं और तो यह उस टाइम से ही जील है यह लेकिन आजकल जो हमने देखी है जो नई कंस्ट्रक्शन करते हैं चानिस लोग नई जगह वगरा बनाते हैं तो उसमें यह आर्टिविशल जील बनाते हैं यहां पर यह दरक्त आप देख रहे हैं यह बहुत ही पुराने हैं तक्रीब आप जानते होंगे के जो लास्ट डाइनस्टी रही है चाइना पर वह चिंग डाइनस्टी में यह दरक्त उन्होंने लगाय थे तो यह में जो उपर बना हुआ है इसमें जाने के लिए अलग से टिकेट हैं आप देख रहे हैं यह यहां पर एंट्री इसकी हमने चूंके इ इसका टिकेट काउंट रहे हैं जैसे फ्यों तो शुक्त है तो बोर्ड में भी लिखा हुआ है ठीक है पूरा पेकेज इसमें दिया हुआ है कि अगर आप फुल टिकेट लेते हो जिसमें मतलब सारी चीजे इंक्लूड हो टावर ऑफ तुद्देस्ट यह गारडन है सुचो लेकिन फिर टिकेट पिकेज है वह सुंधियों का अगरां लेतैं है तथि और pipeline को सब्सक्राइब तो मुझे ऊपिद है कि आजिए काफी िन्फिमिटिव रही होगी आपने यहां पर बेजिंग में वाके समर पेलस देखा होगा और यहां पे कुछ पुरानी इमारतें देखी होगी तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक अपना ख्याल लखिएगा अलाँ आफ़स